ओके स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे हैं exercise ten B. Exercise ten B में क्या बताना है, प्रोपोर्शन है या नहीं। प्रोपोर्शन के लिए फोर डिजिट होती हैं, फोर नंबर होते हैं, ठीक है। और ये चार बिंदियाँ प्रोपोर्शन की होती हैं, ठीक है। अभी तक रेशो पढ़ा था टू बिंदी वाला, अब ये जो बीच में चार बिंदी दी हो इनके, ये प्रोपोर्शन को बताती है, डिनोट करती हैं, ठीक है। तो फर्स्ट एंड सेकंड क्वेश्चन में आपको बताना है कि क्या ये नंबर प्रोपोर्शन है या नहीं। सेम फॉर्मूला है, दो फार्मूले से निकलते हैं। फर्स्ट फार्मूला मैं आपको बताती हूँ। ये गिवन नंबर है four, six, eight and twelve. एक बार हम कर लेते हैं, जैसे हमने रेशो निकाली थी, we have four ratio six and eight ratio twelve. अगर ये दोनों इक्वल आ जाते हैं तो हमारा क्या है, प्रोपोर्शन है। अगर इक्वल नहीं आते तो not proportion. Four upon six cutting किया, टू अपॉन थ्री, देखो सेम जो कल करवाया था रेशो में, एट अपॉन ट्वेल्व को फोर बाय फोर से डिवाइड किया, two by three and two by three, दोनों कट करके क्या आए, two by three and two by three equal आ गए, इक्वल आ गए तो ये क्या है, आर इन प्रोपोर्शन, ठीक है। पहला क्वेश्चन मैं इसी फार्मूले से सिखाती हूँ, दूसरा फार्मूला मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में बताऊंगी, ठीक है, क्योंकि आपने रेशो इसी से पढ़ना सीखा था, ऐसे ही निकाले थे, इसलिए मैं इसी से बता रही हूँ। नेक्स्ट में जैसे ये नंबर दिया है वैसे ही करेंगे, seven ratio forty two and thirteen ratio seventy two, two part बना लेते हैं। देखो मैंने इसलिए लाइन लगाई है, एक पार्ट इधर सोल्व करें, एक इधर सोल्व करें, ताकि हमारा मैच भी ना हो, अलग रहे, सेपरेट रहे। Seven upon forty two, seven by seven से डिवाइड किया one by six, thirteen upon seventy two को थर्टीन बाय थर्टीन से डिवाइड किया वन बाय सिक्स, दोनों इक्वल आ गए, हेंस इक्वल, तो hence are in proportion, equal है तो क्या है, ये प्रोपोर्शन है। अगर दोनों कटिंग के बाद इक्वल आते हैं तो वो नंबर क्या है, प्रोपोर्शन है। अगर इक्वल नहीं आते हैं तो वो प्रोपोर्शन नहीं है। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो, thirty three, one twenty one, nine and ninety six, thirty three and one twenty one ratio nine and ninety six, पहले दो एंड आखिर के दो अलग अलग ले रहे। इसको डिवाइड किया मैंने थ्री बाय थ्री, इसको डिवाइड किया मैंने three by thirty two, not equal, this number are not equal, are not in proportion, तो ये प्रोपोर्शन नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट पर चलते हैं।
मैंने इसके सभी पार्ट सोल्व नहीं किए हैं, जो पार्ट पेंडिंग है वो आप सोल्व करोगे। अब देखो thirty two and forty two, seventy and two hundred ten, तो हमने लिया thirty two ratio forty eight and seventy ratio two ten, दो ग्रुप बना लिए। तो इसको सोल्व किया तो मेरा आया टू बाई थ्री, और जब मैंने इसको सोल्व किया तो मेरा आया one by three, not equal, hence these number are not in proportion. अगर इक्वल नहीं है तो प्रोपोर्शन नहीं है, ठीक है। सेम क्वेश्चन सेकंड है, वेरीफाई करना है क्या वो प्रोपोर्शन है या नहीं है। देखो वेरीफाई, ये चार बिंदियाँ लगा दी, इसका मतलब ये क्या है कि ये प्रोपोर्शन का सिंबल है, डिनोट है। अगर ये इक्वल आती हैं जिस तरह इसमें, तो ये प्रोपोर्शन है, अगर इक्वल नहीं आती तो प्रोपोर्शन नहीं है। फर्स्ट क्वेश्चन देखो, इसी फॉर्मूले से ये किया है मैंने, दो ग्रुप बनाए हैं, 60 एंड 105 को एक ग्रुप में लिया, 84 एंड 147 को दूसरे ग्रुप में लिया, आगे के दो एक ग्रुप में, पीछे।